Trainee verification 2024 skill India digital portal पे हो रहा है। बहुत सारे कंफ्यूजन बने हुए हैं। आज ऐसे में मैं आपको एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाला हूँ। मैं खुद गवर्नमेंट आईटीआई टीचर हूँ, तो सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि अगर आपका PRN number मतलब परमानेंट registration number generate हो जाता है तभी आपका trainee verification complete माना जाता है, अन्यथा आपका trainee verification complete नहीं माना जाता है। तो PRN number से जुड़े तीन बैक टू बैक क्वेश्चन का जवाब इस वीडियो में दूंगा। तीनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन ये है कि PRN number कितने दिनों में आता है, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन बच्चे कर रहे हैं कि चार दिन हो गया, पाँच दिन हो गया, या अभी वो करते हैं और कहते हैं कि PRN number generate नहीं हुआ है। दूसरा क्वेश्चन मैं लेने वाला हूँ कि PRN number के लिए प्रोफाइल हंड्रेड परसेंट कंप्लीट होना चाहिए या फिर कुछ परसेंटेज कम होगा तब भी काम चल जाएगा। तो और तीसरा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि बिना केवाईसी के PRN number आ जाएगा या नहीं आएगा। तीन यही बैक टू बैक क्वेश्चन है, इन तीनों का मैं जवाब इस वीडियो में दूंगा। सबसे पहले तो आप लोगों को बताना चाह रहा हूं कि इस स्किल इंडिया डिजिटल पोर्टल पर बहुत सारी समस्याओं का हल अभी नहीं है, मगर जल्दी जल्दी जो है ये समस्याएं जो है सुलझा दी जाएंगी। तो आप लोग निश्चिंत रहिए, आप लोग हर खबर को देखते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरे खुद के बच्चे बहुत कन्फ्यूज़न में हैं, मैं भी बहुत ज़्यादा इसको लेके परेशान हूँ, अपने बच्चों को लेके जो मेरे स्टूडेंट हैं, और आप सभी मेरे स्टूडेंट हैं। मैं तो सभी की समस्या को अपना समस्या मान के चलता हूँ और अपनी problem जो है वो लिख के आगे जो है SCVT Lucknow में फॉरवर्ड कर रहा हूँ और वो धीरे धीरे problem को रिजॉल्व करने के, वहाँ से DGT जाती है, वहाँ से problem को रिजॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो चलिए आज का पहला जो है क्वेश्चन उसको बात कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन ये है कि PRN number कितने दिन में आता है। देखिए, अगर मैं इसका कोई फिक्स टाइम बताऊं तो इसका कोई भी फिक्स टाइम नहीं है, पर किसी का आना होता है तो तुरंत आ जाता है, एक दिन में, एक घंटे में, दो घंटे में, और किसी का आना होता है तो सात दिन समय लग जाता है, आठ दिन समय लग जाता है, दस दिन समय लग जाता है। तो आप लोग इसको फिक्स समय मान के मत चलिए। मैक्सिमम टाइम आपको बता रहा हूँ कि आठ से दस दिन लग सकता है, इतना आप वेट करिए अगर आप सारे फॉर्मेलिटीज़ पूरे कर लिए। अगर आपने कोई भी फॉर्मेलिटी छोड़ी हुई है तब आप उसको कंप्लीट कर लीजिए, उसके बाद सात से आठ दिन का वेट करिए। अगर नहीं आता है तब आप अपने कॉलेज में संपर्क कर सकते हैं। तो आप लोग समझ गए कि PRN number कितने दिन में आता है, कोई फिक्स समय नहीं है। सारी फॉर्मेलिटीज़ पूरी कर लीजिए, केवाईसी करा लीजिए, प्रोफाइल जो है जितनी है उतनी कंप्लीट कर लीजिए जितनी कर सकते हैं। उसके बाद जो है आपका PRN number generate हो जाएगा। एक चीज़ इसमें ध्यान में रखनी है जब तक स्टेट अप्रूवल जो है, स्टेट अप्रूवल का एक ऑप्शन दिखाता है प्रोफाइल में, वो अगर इन प्रोसेस है तो आपका prn number तब तक जनरेट नहीं होगा। जब तक स्टेट अप्रूव्ड नहीं कर देगा तब तक आप लोगों का prn number generate नहीं होगा। चलिए अब दूसरा क्वेश्चन आते हैं कि prn number के लिए प्रोफाइल जो है 100% कंप्लीट होना चाहिए या फिर कुछ कम से काम चल जाएगा। तो देखिए इसका आंसर है कि, अ, prn number के लिए 100% होना ज़रूरी नहीं है। आपका अगर 30% होगा तब भी आपका जो है 25% होगा तब भी आपका prn number generate हो जाएगा, 100% होगा तब भी जनरेट हो जाएगा। तो इससे जो है prn number से और प्रोफाइल 100% से कोई भी लेना देना नहीं है। हालांकि आप कोशिश करिए कि आपकी प्रोफाइल जो है वो मैक्सिमम, मैक्सिमम आपकी कंप्लीट हो जाए, मगर ऐसा नहीं है। P R N, P R N number generate होने के बाद भी आप अपनी प्रोफाइल कंप्लीट कर सकते हैं, उसका कोई इशू नहीं है। तो prn number से प्रोफाइल के 100% का कोई भी लेना देना नहीं है। बहुत सारे बच्चे इस पे भी जो है कन्फ्यूजन में रहते हैं कि मेरा prn number इसलिए जनरेट नहीं हो रहा है क्योंकि मेरी प्रोफाइल 100% कंप्लीट नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं और ये है कि बिना केवाईसी के prn number आएगा या फिर नहीं आएगा। तो देखिए इसका आंसर है कि केवाईसी का और prn number का भी कोई लेना देना नहीं है। बहुत सारे बच्चे ये भी जो है मुझे स्क्रीनशॉट भेज रहे हैं कि उनका केवाईसी नहीं हुआ है बट prn number जो है जनरेट हो गया है। बट मैं आपको कहता हूं कि अगर आपका केवाईसी में जो आधार है वो सही है, आपके पास ओटीपी आ रहा है, तो केवाईसी ज़रूर कर लीजिए और prn number तो आपका साइड बाई साइड आता ही रहेगा, उसका केवाईसी से बहुत ज़्यादा लेना देना नहीं है। मगर यह है कि अगर आप केवाईसी कर लेंगे तो आपका जो है और जल्दी आ सकता है। तो तीनों क्वेश्चन के मैंने आंसर आप लोगों को बता दिए। और भी मेरे पास बहुत सारे क्वेश्चन हैं, आपके ही क्वेश्चन हैं, मेरे भी क्वेश्चन हैं और आपके भी क्वेश्चन हैं। धीरे धीरे उनका सोल्यूशन मेरे पास आता रहेगा, मैं आपको गाइड करता रहूँगा। और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि चैनल आप लोग सब्सक्राइब चलते हैं तो, अ, करते हैं तो मुझे ये लगता है कि मेरे साथ आप लोग चल रहे हैं, तो आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि आपके मोटिवेशन से भी मुझे मोटिवेशन मिलता है। सारी चीज़ें आपको निःशुल्क मिलती रहेंगी। गाइडेंस तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, सही गाइडेंस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो वो मैं आपको देता रहूँगा। ये वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों में, अपने मित्रों में फॉरवर्ड करिए, क्योंकि सभी परेशान हैं, तो उनको भी जो है कुछ सही जानकारी मिलेगी, 100% जेन्युइन जानकारी उन तक पहुंचेगी। ऐसा करते हैं कि आप लोग ज़रूर अपने दोस्तों में फॉरवर्ड करेंगे। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।